इस वीडियो में हम आपको BSc first year inorganic chemistry के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाले हैं जो हर साल एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। BSc first year inorganic chemistry 2020 exam में आपके आने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, उनमें से आप सबसे पहला क्वेश्चन और बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, draw the molecular orbital energy level diagram of O two, N two, N O, C O और H E plus H two. यही चार पांच ऐसे हैं जो हर साल एग्जाम में पूछे जाते हैं। इन्हीं का मॉलिक्यूलर एनर्जी लेवल डायग्राम आपको बनाना पड़ता है एग्जाम में। आप देखेंगे तो एग्जाम में यही ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और नाइट्रोजन ऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड और हीलियम, हाइड्रोजन, यही चार पांच हर साल एग्जाम में रिपीट करके पूछे जाते हैं क्वेश्चन। आपको कि एग्जाम में केवल एक ही का बनाने का देता है, या तो ऑक्सीजन दे देगा, इसका मॉलिक्यूलर एनर्जी लेवल डायग्राम आपको ड्रा करना पड़ेगा, या नाइट्रोजन का, या नाइट्रोजन ऑक्साइड का, या कार्बन मोनोऑक्साइड का, या हीलियम या हाइड्रोजन। इसे यह सब होमो है, होमो मतलब सिमिलर मॉलिक्यूलर है, सिमिलर से हाइड्रोजन और हीलियम। यह देगा तो आपको दो देगा कि हाइड्रोजन और हीलियम दोनों का बनाइए। लेकिन जैसे हेट्रो मॉलिक्यूल जैसे नाइट्रोजन और कार्बन, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन, नाइट्रोजन ऑक्साइड और सीओ जब देगा तब केवल एक ही देगा। और देखिए यह बड़ा वाले हैं, ये ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, तो इनमें से केवल आपको एक ही देता है molecular, molecular orbital energy level diagram बनाने के लिए। चलिए दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, this discuss the structure and shape of. देखिए यह एक ऐसा प्रश्न है जो लगभग हर साल एग्जाम में आया है। दो हज़ार देखिए सत्रह, सोलह और अट्ठारह के एग्जाम में यह क्वेश्चन पूछा गया है साढ़े सात नंबर में। तो देखिए discuss the structure and shape of xenon difluoride, xenon tetrafluoride, xenon hexafluoride. इसका आपको स्ट्रक्चर और शेप बताना है। Xenon difluoride, xenon tetrafluoride, xenon, xenon hexafluoride, यह ऐसे क्वेश्चन है जो हर साल एग्जाम में आपसे पूछ लिए जाते हैं। इसका तो आप स्ट्रक्चर और शेप बताएंगे एग्जाम में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तीसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न आप देखिए इसी साल यह पूछा गया था। यह लगभग यह एक ऐसा वेस्पर थियरी, एक ऐसा क्वेश्चन है जो फिक्स कर दिया गया एग्जाम में, हर साल पूछा जाता है यह वेस्पर थियरी, और उसके बेसिस पर किसी और आपको एग्जाम्पल दे देगा, उसका स्ट्रक्चर बनाना होता है। तो देखिए explain VSEPR theory. VSEPR theory में आपको पाँच या छः पास्टुलेट है वह लिखना पड़ेगा और on the basis of this theory explain structure of the hydronium ion और S F four, C L F three और आई सी एल टू, इन सभी का स्ट्रक्चर बनाना होगा। अब यह सब नहीं पूछेगा, जैसे explain VSEPR theory, VSEPR theory में आप इसके चार पांच पास्टुलेट हैं वह लिखेंगे। और देखिए हाइड्रोनियम आयन या एक कोई एक देगा, एक या दो, दो से ज़्यादा कभी नहीं देता, कोई दो देगा आपको, उनमें से आपको इसका स्ट्रक्चर ड्रा करना होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, और देखिए चौथा क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन एक ऐसा क्वेश्चन है, देखिए देखेंगे तो आप कुछ नहीं तो इससे एक नंबर में सवाल ही पूछ लिया जाता है क्वांटम नंबर से। What are quantum number, describe all the four quantum numbers in detail. देखिए इसका एक नंबर से पाँच नंबर और सात नंबर में यह क्वेश्चन आता है। एक नंबर में आपका क्वांटम नंबर निकालने के दे दिया, दे देता है, जैसे three D, three D five, इसके लिए आपको सभी क्वांटम नंबर के मान पूछ देगा एल एन एम के लिए, तो आपको बताना पड़ेगा। और यहाँ देखिए पाँच नंबर में जब भी पूछता है तब वाट आर क्वांटम नंबर और क्वांटम नंबर क्या होता है और उसके कितने टाइप्स होते हैं और उनके फोर सभी टाइप्स का आपको डिटेल में एक्सप्लेनेशन करता, करना पड़ता है। चलिए अगला क्वेश्चन पांचवा, describe preparation and properties of xen, xenon fluoride. Xenon fluoride हमने इसके ऊपर भी बताया था आपको, जेनान फ्लोराइड यह चैप्टर ही जो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप जेनान फ्लोराइड का प्रिपरेशन एंड प्रॉपर्टी लिखेंगे और give structure of structure and shape of xenon dioxyfluoride, xenon tetra oxyfluoride, इन सभी का आपको स्ट्रक्चर एंड शेप बताना है। फिर सुनिए आपको इसका प्रिपरेशन जेनान फ्लोरा, जेनान फ्लोराइड का प्रिपरेशन और प्रॉपर्टीज और स्ट्रक्चर एंड शेप बताना होगा। यह एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। यह देखेंगे आप तो दो हज़ार अठारह में, सोलह में, चौदह में पूछा गया है। चलिए नेक्स्ट छठवां question, describe the Born Haber cycle and calculating lattice energy. देखिए लैटिस एनर्जी कैलकुलेट, यह बार्न हाबर साइकिल आप देखेंगे दो हज़ार उन्नीस, अठारह, सत्रह, सोलह, यह हर साल एग्जाम में पूछा गया है। यह बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और next, what is Heisenberg uncertainty principle, आप देखेंगे तो इस, इसको दो हज़ार अठारह में, सोलह में पूछा है, व्हाट इज़ मतलब हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल क्या होता है और इसका सिग्निफिकेंस। हालांकि हमने सिग्निफिकेंस यहाँ नहीं लिखा है, इसका सिग्निफिकेंस या एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन पूछता है, तो आप इसको पढ़ लेंगे। और अगला जो है discuss the structure of oxy acid of sulphur. Oxy acid of sulphur के जो है स्ट्रक्चर और उनका प्रिपरेशन, कहीं कहीं प्रिपरेशन में पूछा ऑक्सी एसिड ऑफ सल्फर और इसका जो है स्ट्रक्चर। सल्फर के ऑक्सी एसिड जैसे सल्फ्यूरिक एसिड और यसो, मतलब जिसमें सल्फर में जितनी सल्फर से रिलेटेड जितनी एसिड है सबका स्ट्रक्चर पूछता है। और explain electron affinity, electronegativity, ionization energy. Energy देखिए इनमें से इलेक्ट्रॉन अफिनिटी या इलेक्ट्रोनेगेटिविटी या आयोनाइजेशन एनर्जी की डिफिनीशन पूछता है और on what factor it depend और यह किन कार-, कारकों पर निर्भर करता है यह भी पूछता है। आपसे केवल इसमें से एक ही दिया, दिया रहेगा। हमने यहाँ पर यह तीनों इम्पोर्टेंट है क्योंकि हर साल एक एक करके अल्टरनेट करके पूछ जाते हैं, तो हमने लिख दिया तीनों की, इन तीनों में से कोई एक न कोई जरूर आएगा। Affinity, electronegativity, ionization energy, what on what factor it depend. तो आपको इसमें से इसकी परिभाषा बतानी होगी और कौन से ऐसे कारक हैं जो उस पर निर्भर करता है। अगला what is hybridization, on the basis of this explain structure of N H three H two O H F. देखेंगे तो आप यह भी हाइब्रिडाइजेशन के बेस पर इसको एक्सप्लेन करना है। देखेंगे आप तो यह भी हर साल क्वेश्चन पूछा गया है। और क्वेश्चन नंबर ग्यारह, describe the structure and bonding in diborane. Diborane ही बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, दो हज़ार सोलह, सत्रह और अट्ठारह में देखेंगे तो आप पाँच नंबर में इसको पूछा गया है। यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगला फजान्स रूल, फजान्स रूल और इसका और भी एक दो आयनों के बीच फजान्स रूल ने बॉन्ड के स्ट्रक्चर में क्या बताया था आपको वह भी पढ़ लेना है। फजान्स रूल क्या होता है यह एक नंबर में पूछता है और साढ़े सात में, तो आप इसको पढ़ लेंगे। और तेरहवां क्वेश्चन है क्या है कि रेडियस रेशियो रूल, यह देखेंगे आप तो रेडियस रेशियो रूल हर साल पूछा गया है।
और आप इसका एक डेरिवेशन होता है उसको भी पढ़ लेंगे। तो सो फ्रेंड्स, यही क्वेश्चन थे जो इम्पोर्टेंट थे। यदि आपको यह सब पसंद आई हो तो आप एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी वीडियो आपको, ऐसी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और इन सभी क्वेश्चन के हम सलूशन पिछले वीडियो में डाल चुके हैं, आप वहां से देख सकते हैं। और भी विषयों के जैसे फिजिक्स केमिस्ट्री के भी हमने, जैसे ऑर्गेनिक फिजिकल के भी हमने जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उसको डाल दिया है और सोल्यूशन भी हमने डाला है अपने चैनल पर, आप वहां जाकर देख सकते हैं।